उन्तीस फरवरी दो हजार पीस ये वो तारिख थी जो देश भर के लगू सीमांद वभुमिहीन किसानों के लिए उम्मीदों का एक नया सविरा लेकर आई और उन्हें 10,000 किसान उत्पादक संगठनों यानि एफपियोस के गठन एवं संबर्धन योजना का उपहार मिला किसान अब तक उत्पादक तो था ही अब वो फार्मर, प्रोडिशन, और्निजेशन, एफपियो उसके माध्यम से व्यापार भी करें एफपियोस के गठन ने छोटे वभो मिहीन किसानों को एक समहों के रूप में इखटा किया है जिससे इनकी ताकत बढ़ी है और नई तकनीक तक पहुँच भी जिसका असर अब इनके जीवन में दिखने लगा है इस योजना के तहट एफपियोस को चलाने के लिए तीन साल के लिए अठारा लाख रुपए दिये जाते हैं और दो करोड रुपए तक के लोन पर 75 प्रतिशत क्रेडिट गैरेंटी की सुविधात दी जाती है मेखालै की जैंतिया हिल्स फार्मा प्रिड्यूसर कामपनी कृशी कल्यान के साथ साथ नारी सशक्ति करण की भी गभाबन रही है क्योंकि इस से जुड़ने वाले किसानों में सारी की सारी महिलाएं ही है अपने गठन के मात्र नौ महिने में ये FPO इन महिला कृष्यकों की प्रगती को नई गदी दे रहा है 36 गढ़का बालोड आज इस योजना की रोष्णी से एक नई सुभा का साक्षी बन रहा है यहां अप्रेल 2021 में स्थापित की गई सर्वोदै क्रिशक प्रोड्यूसर कमपनी आसपास के 11 गावों के सैकडों किसानों का जीवन रौशन कर रही है मैं अन्य जगह से खाद दवाई लेता था तो बहुत ही उचे दामों में और बहुत ही परिशानियों का सामना करना पड़ता था मैं जब से सर्वोदै क्रिशक उतपास लिमिटेट से जुड़ा हूं तब से मुझे बहुत ही कम कीमत में और आसानी से खाद और दवाई मुझे मिल रही है जब से मैं एप्यों में जुड़ गया हूं तब से मुझे मारकेटिंग करने के कोई समस्या नहीं है मेरा उत्पाद जो है एपियो के माध्यम से बहुत दूर दूर तक भीक रहा है उडिशा का संबलपुर जहांके आदिवासी किसान कभी घरीवी कभी अंधेरे में चिया करते थे वो आज समरिद्धी के उचाले से जगमगाने लगा है और SFAC की सहायता वा उचित मार्गदर्शन से 7,30,000 रुपए की इक्विटी ग्रांट मिली है इस योजना ने छोटे-छोटे किसानों को चोड़कर बड़े समोहों में तब्दिल कर दिया है और लगू वसीमांत किसानों की सभलता की सैक्ड़ों कहानियों ने ये सिध्ध कर दिया है कि नए भारत का किसान अब कमजोर नहीं वो भूमिहीन भले ही हो पर संसाधन विहीन नहीं उसके पास आज तक्नीक की ताकत भी है और सरकार मदद की राहत भी और मात्र दो वर्ष के अंदर देश का नदाता इस FPO योजना से जुड़कर अपना जीवन सुख में और सम्रिध बना रहा है